आज हम सीखेंगे दंड आलेख। ऐसी संख्याएँ जिनसे कुछ सूचना प्राप्त की जा सकती है, आंकड़े कहलाते हैं। यहाँ आंकड़े संख्यात्मक रूप में दर्शाए गए हैं। चलिए इस जानकारी को चित्रीय रूप में निरूपित करें। हम एक चित्रालेख यानी पिक्टोग्राफ या दंड आलेख यानी Bar Graph बना सकते हैं। हमने इनके बारे में पिछली कक्षा में सीखा है। चलिए दंड आलेख पर चर्चा करें। दंड आलेख संख्यात्मक आंकड़ों को बराबर दूरी पर समान चौड़ाई के दंड बनाकर चित्रीय रूप में निरूपित करने का एक तरीका है। दंड आलेख में प्रत्येक दंड की लंबाई दी गई संख्या को प्रदर्शित करती है। हम दंड आलेख क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल रूप से या ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल रूप से खींच सकते हैं। किसी स्कूल में विभिन्न नगरों से आने वाले छात्रों की संख्या ज्ञात की गई है और इसे निम्नलिखित सारणी में दर्शाया गया है। चलिए इन आंकड़ों को दंड आलेख के रूप में प्रदर्शित करें। सबसे पहले हम x अक्ष और y अक्ष खींचेंगे। अब हम x अक्ष पर विभिन्न श्रेणियां यानी कैटेगरीज दर्शाएँगे, जैसे यहाँ नगरों के नाम। Y अक्ष पर हम छात्रों की संख्या दर्शाएँगे। संख्यात्मक आंकड़े सही रूप से निरूपित करने के लिए हम एक सुविधाजनक पैमाना लेंगे। यहाँ हम एक इकाई बराबर नौ छात्र यह पैमाना ले सकते हैं, क्योंकि सभी संख्याएँ नौ की गुणज है, इसलिए हमें इन संख्याओं को निरूपित करने में आसानी होगी। इस तरह से हम y अक्ष पर शून्य, नौ, अठारह इत्यादि संख्याएँ दर्शाएँगे। यहाँ अधिकतम मान चौवन है, लेकिन हमारी सुविधा के लिए हमने y अक्ष पर तिरसठ तक संख्याएँ ली है। अब हम दंड खींचेंगे। दंड आलेख में हम आंकड़ों को दंड की लंबाई के रूप में निरूपित करते हैं। नगर एक से आने वाले छात्रों की संख्या 36 है, इसलिए हम दंड का विस्तार इस प्रकार करेंगे कि उसकी लंबाई संख्या 36 को दर्शाए। इसी तरह हम सभी नगरों के लिए बराबर दूरी पर समान चौड़ाई के दंड खींचेंगे। इस प्रकार हमने स्कूल में विभिन्न नगरों से आने वाले छात्रों की संख्या दर्शाने के लिए दंड आलेख खींच लिया है। यह एक ऊर्ध्वाधर दंड आलेख है। हम इसे क्षैतिज रूप में इस प्रकार भी खींच सकते हैं।
अब क्या आप इसे देखकर बता सकते हैं कि सबसे अधिक छात्र कौन से नगर से आते हैं? देखने से ही आप बता पाएँगे कि सबसे अधिक छात्र नगर दो से आते हैं। इस तरह दंड आलेख हमें देखकर सूचना प्राप्त करने के लिए एवं आंकड़ों की तुलना करने के लिए सहायता करता है। अब आप स्वयं ज्ञात कीजिए कि इस दंड आलेख से आप कौन सी विभिन्न सूचनाएँ प्राप्त कर सकते हैं। आज हमने सीखा दंड आलेख। अगले वीडियो में हम सीखेंगे द्विदंड आलेख।